सब मिलकर के वहां एक जो षड्यंत्रकारी इस प्रकार से थे, जो दोषी लोग थे, उनको पकड़ा जा रहा है। उनके लिए सर्च ऑपरेशन भी किया गया है और जो लोग भागे हुए हैं उनको पकड़ने की कोशिश की जा रही है। अभी तक 116 लोग ये अरेस्ट हो चुके हैं और उनको <clears throat> आज उनका रिमांड लिया जाएगा।
पांच तथ्य बिल्कुल सामने हैं। पहला, खट्टर साहब को और उनकी सरकार को ये एलआईयू यानी इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट थी कि इस प्रकार की हिंसा एक प्लान्ड तरीके से एक साजिश के तहत होने वाली है। तो खट्टर साहब सोए क्यों पड़े थे, उन्होंने कार्रवाई क्यों नहीं की?
नूंह की जो एक दुर्भाग्यपूर्ण दर्दनाक जो घटना हुई, उस घटना में काफी बड़ी मात्रा में नुकसान हुआ और अभी तक की जानकारी में <clears throat> छह लोगों की मृत्यु हुई है, दो होमगार्ड के लोग हैं, चार सिविलियंस हैं और अनेकों घायल हुए हैं जो नल्लड़ हॉस्पिटल में, मेदांता हॉस्पिटल गुरुग्राम में, अन्य अस्पतालों में दाखिल हैं, जिनकी देखरेख उपचार किया जा रहा है। और पुलिस की जो तीस कंपनीज हरियाणा की और बीस अन्य कंपनी जो केंद्रीय सुरक्षा बलों की हमको मिली थी, जिनमें से बीस में से तीन हमने पलवल में, दो गुरुग्राम में, एक फरीदाबाद में और चौदह जो कंपनीज हैं वो नूंह जिले में <clears throat> डिप्लॉय की गई हैं। और सब मिलकर के वहां एक जो षड्यंत्रकारी इस प्रकार से थे, जो दोषी लोग थे, उनको पकड़ा जा रहा है। उनके लिए सर्च ऑपरेशन भी किया गया है और जो लोग भागे हुए हैं उनको पकड़ने की कोशिश की जा रही है। अभी तक 116 लोग ये अरेस्ट हो चुके हैं और उनको <clears throat> आज उनका रिमांड लिया जाएगा और ताकि उनसे और जानकारी लेकर के जो भी लोग इसमें दोषी पाए जाएंगे उनके उनको पकड़ करके उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा।
हरियाणा के नूंह मेवात, मानेसर, गुड़गांवा, सोहना में हुई हिंसा के साजिशकर्ता वो सफेद पोश हैं जो हरियाणा की सत्ता की शहतीर पर बैठे हैं। पांच तथ्य बिल्कुल सामने हैं। पहला, खट्टर साहब को और उनकी सरकार को ये एलआईयू यानी इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट थी कि इस प्रकार की हिंसा एक प्लान्ड तरीके से एक साजिश के तहत होने वाली है। तो खट्टर साहब सोए क्यों पड़े थे, उन्होंने कार्रवाई क्यों नहीं की? दूसरा, मोनू मानेसर जो एक कुख्यात हत्यारा और फरार बदमाश है, वो खुलेआम भारतीय जनता पार्टी के संरक्षण में वीडियो जारी करके ये कह रहा है कि वो इस यात्रा में भी जाएगा और जिसे जो करना है वो कर ले और उसके साथी भी जाएंगे। बजाय उसको गिरफ्तार करने के, बजाय उसे पकड़ने के, हरियाणा के गृह मंत्री एक कुख्यात बदमाश फरार हत्यारे को क्लीन चिट दे रहे हैं। तीसरा, नूंह के एसपी को आपने छुट्टी क्यों भेज दिया, वो भी उस समय जब इस प्रकार की हिंसा होने वाली थी? क्या ये नहीं दर्शाता कि सरकार की दुर्भावना थी कि धार्मिक दंगे फैलें और राजनीतिक रोटी सेकी जा सके? चौथा, अब तो केंद्रीय मंत्री जो वहां से सांसद भी हैं भाजपा के, राव इंद्रजीत सिंह, उन्होंने भी स्वीकार लिया कि यात्रा के अंदर पिस्तौल, बंदूकें, राइफल्स, भाले, लाठियां और अन्य हथियार थे। मुझे बताइए, धार्मिक यात्रा के अंदर भाले, लाठियां, बंदूक, पिस्तौल, राइफल्स की क्या आवश्यकता थी? सरकार ने ये क्यों ले जाने दिए, ये जानते हुए कि झगड़ा होगा? चौथा, दूसरी तरफ अगर पत्थर इकट्ठे हुए नूंह शहर के अंदर तो वो एकदम तो हो नहीं गए, लोग इकट्ठे हुए, तो सरकार ने उन्हें डिस्पर्स क्यों नहीं किया? पत्थर क्यों इकट्ठे होने दिए? इसलिए कि धार्मिक टकराव हो, राजनीतिक रोटियां सेकी जा सके। और आखिरी में मैं ये पूछूंगा कि नूंह में हिंसा फैली, सोहना में हिंसा फैली, बादशाहपुर में हिंसा फैली, मानेसर में हिंसा फैली, सरकार क्या कर रही थी? क्या वो सो रहे थे? पहले खट्टर सरकार ने जातीय दंगों के अंदर चार से पांच साल पहले हरियाणा को झोंका था, सौ से ज्यादा लोग मरे थे, हजारों करोड़ की संपत्ति लूटी थी। उसका नतीजा ये हुआ कि उनको राजनीतिक रोटियां वोट की उन्होंने सेकी। अब वो धार्मिक दंगे करवाकर यही कर रहे हैं। तो जो असली साजिश वाले लोग हैं वो हरियाणा सरकार में भाजपा जजपा के अंदर बैठे हैं और सत्ता की शहतीर पर काबिज हैं।